बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही crispy और tasty aloo ki tikkiyan बनाने की रेसिपी, कुछ अहम टिप्स और ट्रिक्स के साथ। अगर आपकी भी टिक्कियाँ टूट जाती हैं या फिर पानी छोड़ देते हैं आपके कबाब, तो इस रेसिपी को आप लोग फुली वॉच कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसे थम्स अप देना मत भूलिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। Aloo Kabab बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक किलो आलू ले लिए हैं और इस आलू को हम पहले पील ऑफ कर लेंगे, हम इसको डायरेक्ट बॉयल नहीं करेंगे। कुछ अहम टिप्स होते हैं, ट्रिक्स होते हैं जो रेसिपी को बना देते हैं परफेक्ट। तो यहाँ पे देखें आलू को मैंने इस तरह से पील ऑफ कर लिया है। अब हम इसको रफली काट लेंगे। तो यहाँ पे देखिए आलूओं को मैंने रफली काट लिया है और आलू को मैंने अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है चार पानी के साथ। तो इसमें बिल्कुल भी स्टार्च मौजूद नहीं है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। इस पानी को भी फेंक देंगे हम। नेक्स्ट स्टेप में मैंने पानी को उबलने के लिए रख दिया था और इस उबलते हुए पानी के अंदर हम इन आलूओं को डाल देंगे और इसको हमने बॉयल करना है तकरीबन 20 मिनट के लिए बगैर ढके। तो आलू को मैंने बॉयल करने के लिए रख दिया है। अब इस स्टेज पे हम थोड़ा सा इसमें नमक भी शामिल करेंगे ताकि हमारे आलू जो हैं वो फीके ना रहें। तो यहाँ पे आलूओं को उबलते हुए तकरीबन 20 मिनट गुजर चुके हैं और ये देखें परफेक्टली हमारे आलू जो हैं वो बिल्कुल गल चुके हैं। इस स्टेज पे इसको छन्नी की मदद से हम निकाल लेंगे और इसको हम कम्प्लीटली ठंडा कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे आलू निकाल लिए हैं। अब हम इन आलू को ट्रांसफ़र कर देंगे एक बोल के अंदर। तो देखें इस तरह से आप Aloo Kabab बनाते हैं। पील ऑफ कर लेने के बाद आलू को बॉयल करते हैं तो इसका जो स्टार्च होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा हद तक निकल जाता है। अब हम इसको गरम-गरम ही मैश कर लेंगे और मैश कर लेने के बाद अब हम इसको कम्प्लीटली ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे रूम टेम्परेचर पे। तो यहाँ पे आलू को मैंने बहुत अच्छे तरीके से मैश कर लेने के बाद ठंडा कर लिया है। इस स्टेज पे हम डालेंगे मुट्ठी भर हरा धनिया बारीक कटा हुआ। साथ ही हम इसके अंदर शामिल करेंगे एक अदद हरी मिर्च जिसको मैंने बारीक काट लिया है। तो ये मोटी वाली हरी मिर्च है जिसका मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती हैं ये। अब इस आलू के मिक्सचर में हम डालेंगे बहुत ही अहम इंग्रेडिएंट जो कि है सूजी। तो ये बिल्कुल बारीक वाली सूजी है जो कि मैं इसमें शामिल करी हूँ। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी हो तो इसको जो है वो थोड़ा सा ग्राइंड करके डालिएगा। इसके अलावा हम इसमें शामिल करेंगे चावल का आटा जो कि crispy बनाएगा हमारे इन कबाबों को। ये मैंने हाफ़ कप से थोड़ा सा कम ले लिया है, तो ये हम इसमें शामिल कर देते हैं। तो यहाँ पे चावल का आटा जो है वो मैंने शामिल कर दिया है जो कि बहुत ही ज़्यादा crispy बनाएगा इन कबाबों को। अब इसके अंदर हम शामिल करेंगे नमक जो कि जाएगा इसमें हस्ब ज़रूरत। इसके साथ ही मैं शामिल करूँगी इसमें कुटी हुई लाल मिर्च तकरीबन हाफ़ टी स्पून। इसमें हम डालेंगे गरम मसाला पाउडर वन टीस्पून। साथ ही इसमें शामिल करेंगे आमचूर का पाउडर जो कि डालेंगे हम हाफ़ टी स्पून। इसी के साथ हम डालेंगे फ्रेश काली मिर्च कूट के जो कि जाएगी हाफ़ टी स्पून। तो ये फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च मैंने इसमें शामिल कर दी है। अब इसके अंदर हम डालेंगे चेडर चीज़ जो कि जाएगी हाफ़ कप। ये ऑप्शनल है लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा tasty kabab बनेंगे जो कि बाहर से crispy और अंदर से मेल्ट इन माउथ। तो इस रेसिपी को आप लोग इसी तरह से बनाइएगा तो आप बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी बना के देंगे तो बच्चे लंच बॉक्स में इसको खाकर ज़रूर आएंगे। अच्छा जी, अब मैं यहाँ पे बाइंडिंग एजेंट इसके अंदर डाल रही हूँ अंडे की जर्दी, जो कि एक अदद मैंने अंडे की जर्दी ले ली है। ये टेस्ट भी बढ़ा देगी और इससे बाइंडिंग भी बहुत अच्छी आएगी। ये मैंने पूरा अंडा नहीं डाला है, सिर्फ जर्दी डाली है। अब इन तमाम चीज़ों को डाल के हम बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पे देखें मैंने मिक्सचर को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और अब हम टिक्कियाँ बना के तैयार कर लेंगे। तो छोटे बड़े साइज़ जैसे आपको बनानी हो टिक्कियाँ उस हिसाब से आप बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ की टिक्कियाँ बना के तैयार कर रही हूँ। तो देखें इस तरह से देखें मैंने टिक्कियाँ बना ली हैं और इसी तरह से हम बाकी की तमाम भी टिक्कियाँ बना के तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने देखें तमाम कबाबों को बना के तैयार कर लिया है। अब आ जाते हैं फ्राइंग की तरफ। तो यहाँ पे तेल को मैंने गरम कर लिया है, मीडियम गरम तेल है हमारा। और यहाँ पे मैंने टू टीस्पून चावल का आटा ले लिया था, जिसके अंदर थोड़ा सा पानी मैंने डाल के देखें बिल्कुल पतली सी स्लरी बना ली है। एक कबाब को हम इस तरह से इसके अंदर डिप करेंगे, बहुत ही हल्का सा हमने डिप करना है और इस गरम तेल के अंदर हमने इसको डाल देना है। तो यहाँ पे कुछ कबाबों को हम बगैर स्लरी लगाए भी फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे देखें बगैर स्लरी लगाए हुए मैंने कबाब को डाल दिया है, जो कि बिल्कुल भी टूटेगा नहीं। तो आपकी अपनी मर्ज़ी है, अगर आपको उसको बहुत ज़्यादा crispy बनाना हो तो आप स्लरी लगा के फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे पैन में जितनी स्पेस थी उस हिसाब से मैंने कबाबों को डाल दिया है। अब तकरीबन एक मिनट के बाद कबाबों को हम हिला लेंगे और अब हम इसको अलट पलट करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो आप लोग मेरी इस रेसिपी को भी कहाँ कहाँ से वॉच करें हैं अपने प्रेफरेंस कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर दीजिए। तो यहाँ पे देखें हमारी आलू की टिक्कियाँ जो हैं ऑलमोस्ट फ्राई हो चुकी हैं, स्लाइटली ये गोल्डन कलर में आ चुकी हैं। बस अब हमने इसको crispy होने तक फ्राई करना है। तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेसिपी है, आप लोग भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस रेसिपी को। तो अगर आप चाहते हैं मज़ेदार सी crispy aloo ki tikkiyan तैयार करना, वो भी बगैर टूटे, तो इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे देखें हमारे ऑलमोस्ट कबाब फ्राई हो चुके हैं। बस अब हम निकाल लेते हैं। तो देखें ज़बरदस्त से crispy से हमारे Aloo Kabab बन के तैयार हो चुके हैं। तो ये देखें इसका लुक, तो ये अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा बाहर से crispy बने हैं। सो उम्मीद करती हूँ कि रेसिपी वीडियो इंशाल्लाह आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो मज़ीद रेसिपीज़ जानने के लिए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और फिर मुलाकात होती है नेक्स्ट रेसिपी वीडियो में। जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।